अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर का टॉपिक नंबर टू का जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है कि research finding on reading aloud क्या है। सो, जो कुछ भी हम पढ़ रहे हैं डेफिनेटली वो रिसर्च फाइंडिंग से जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास आई है हम उसको पढ़ रहे हैं। आ, ये तो डेफिनेटली रिसर्च फाइंडिंग्स में है कि जब हम बच्चों को बाआवाज़ बुलंद कहानियाँ पढ़ के सुनाते हैं, टेक्स्ट पढ़ के सुनाते हैं और बार बार सुनाते हैं तो उसका बहुत ही एक पॉजिटिव इफ़ेक्ट बच्चों के अंदर आता है। ना सिर्फ उनकी नॉलेज बढ़ती है बल्कि उनकी अपनी रीडिंग प्रोफिशेंसी, अपनी उनकी वोकेबलरी और उनकी जो इमर्जेंट लिटरेसी स्किल्स हैं वो भी डेवलप होती हैं। ये भी एक बहुत ही अहम रिसर्च फाइंडिंग है। सो रिसर्च फाइंडिंग्स में मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे पास दोनों किस्म की इंफॉर्मेशन आती है कि इससे फ़ायदा क्या है और इससे फ़ायदा कितना है और कहाँ कहाँ क्या क्या इश्यूज़ भी आ सकते हैं। ज़ाहिर है कोई भी मेथड ऐसा मेथड नहीं है जिससे हमें कोई हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिल रहे हों। तो हम रिसर्च फाइंडिंग के आ, दोनों एस्पेक्ट देखेंगे कि हमारे पास दोनों जो इसके हक़ में डाटा है और जिसके थोड़े से ख़िलाफ़ है वो क्या है। Reading Aloud में हमारे पास जो पहली रिसर्च फाइंडिंग आती है वो ये आती है कि मोस्टली बच्चे जो हमारे स्कूल में आते हैं उनमें से आ, बहुत कम बच्चे ऐसे होते हैं जो थोड़ा बहुत उनके घर में उनको पढ़ना सिखाया जाए या उनके वालिदैन उनके साथ बैठ के कहानियाँ पढ़ें। बहुत से बच्चे जो मेजॉरिटी है आपकी क्लास की ये वो होती है जिन्होंने पहले कभी भी कहानियाँ इस तरीके से बाआवाज़ बुलंद नहीं सुनी होती या उन्होंने इससे पहले कभी बुक के साथ खेला नहीं होता और उनके घर में बुक के साथ उनका कोई इंटरेक्टिव एडल्ट के साथ एक्सपीरियंस नहीं होता। नंबर टू, जब ये बच्चे स्कूल के अंदर आते हैं तो टीचर्स जो हैं उनके पास बड़ा लिमिटेड टाइम होता है, बिलखुसूस छोटे बच्चे के साथ जो चार घंटे से ज़्यादा नहीं होता और उसमें मल्टीपल सब्जेक्ट की एक्टिविटीज़ होती हैं और उस छोटे से टाइम के अंदर टीचर्स के पास फ्रीक्वेंटली उनको टाइम नहीं मिलता कि वो बच्चों को बैठें, उनको ग्रुप में लें, थोड़े थोड़े ग्रुप्स बनाएं छोटे छोटे और वन टू वन ग्रुप में वो उन्हें कहानियाँ पढ़ के सुनाएं। सो, ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो है हमारे रिसर्च में मिल रही है। उसके अलावा हमें ये मिलती है कि जो हमारी स्कूल्स के अंदर किताबें मौजूद होती हैं और जो टीचर्स उन्हें पढ़ के बच्चों को सुनाते हैं वो ज़्यादातर किताबें जो होती हैं आ, वो फेरी टेल्स होती हैं, फैबल्स होती हैं और वो इंफॉर्मेशन बेस्ड कहानियाँ नहीं होती या साइंटिफिक फैक्ट बेस्ड कहानियाँ नहीं होती। और जो मटेरियल चूज़ किया जाता है या ज़्यादातर जॉनरा जो पड़ा होता है कहानियों का स्कूल के लाइब्रेरी में या रीडिंग ब्लॉक के अंदर, प्ले स्टेशन के अंदर, आ, उस कहानियों में आपकी आ, बहुत वैरायटी मौजूद नहीं होती। फिक्शन की भी मौजूद नहीं होती, साइंटिफिक की भी मौजूद नहीं होती, फैबल्स की भी मौजूद नहीं होती। वो कहानियाँ जो बासानी मिल जाएँ वो कहानियाँ हमें देखने में आ, मिलती हैं। दूसरा ये कि स्कूल टू स्कूल डिफ़र करता है कि टीचर की अपनी कितनी अच्छी ट्रेनिंग है कि वो कितनी अच्छी तरीके से कहानी पढ़ के बच्चों को सुनाती है। अगर उसको कहानी पढ़ने का तरीका नहीं आता, उसकी आवाज़ बेहतरीन नहीं है, वो उसमें एक्सप्रेशन नहीं देती, तो डेफिनेटली बच्चों का जो लिसनिंग स्किल्स है वो इम्पेक्ट करती हैं और उनका इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है।
आ, हमें टेक्निकल वर्ड में अगर हम देखेंगे तो हमें पता चलता है कि एक वीक और मॉडरेट नेगेटिव रिलेशनशिप है। आ, वो इतना टाइम जो टीचर्स रीडिंग करने में लगाते हैं और बच्चों की रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में। इसका मतलब ये है आ, कि जितना टीचर जो है ज़्यादा से ज़्यादा टाइम बच्चों को देता है रीडिंग करने में, ज़रूरी नहीं है कि बच्चों की कॉम्प्रिहेंशन उतनी ही फास्ट और उतनी ही अच्छे तरीके से डेवलप हो रही हो। आ, ये भी देखने में आया है कि अगर टीचर कम रीडिंग करते हैं बच्चों के सामने तो बच्चों की रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन कई जगह पे बहुत बेहतर आ रही है। रीडिंग अलाउड में हम ये भी चीज़ देखते हैं कि टीचर जितना ज़्यादा क्लास में रीडिंग करता है बच्चे उतनी देर से इंडिपेंडेंट रीडर बनते हैं और वो टीचर से डिस्कशन का टाइम उनका कम से कम होता जाता है। अब ये रिज़ल्ट हमें बता रहे हैं कि Reading Aloud बाआवाज़ बुलंद क्लास में पढ़ना आप बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं है, लेकिन एक बहुत ढेर सारी स्टडीज़ हैं हमारे पास जो हमें ये बताती हैं कि क्लास में Reading Aloud करना बहुत बेनिफिशियल इक्वली है या इन कंट्रास्ट है। कैसे? आ, जब हम बाआवाज़ बुलंद पढ़ रहे होते हैं तो हम बच्चों को किन चीज़ों में हेल्प करते हैं? आपके सामने उनकी वोकैबुलरी बढ़ती है और सब्जेक्ट वाइज बढ़ती है। हर सब्जेक्ट की एक अपनी वोकैबुलरी और जॉर्गन्स, टर्म्स और कॉन्सेप्ट होते हैं। बच्चे variety of vocabulary across the curriculum, across the topics जो हैं वो सीखते हैं। उनकी लिसनिंग कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स बढ़ती हैं। जो आप उन्हें पढ़ के सुना रहे हो और एक्सप्रेशन से सुना रहे हो और एक्सप्लेन करके सुना रहे हो, बच्चों को समझ आता है कि आप क्या बोल रहे हैं और इसके क्या मायने हैं। बच्चों की सेन सिंटैक्टिक डेवलपमेंट जो है वो टेक्स्ट के बारे में डेवलप हो जाती है। आ, बच्चे जो हैं वो वर्ड्स को रिकग्नाइज़ कर सकते हैं कि ये वर्ड ये है और उसको सही तरीके से उनकी प्रोनाउंसिएशन बढ़ती है। उसके अलावा जो उनकी स्किल्स हैं और एबिलिटीज़ हैं जो हम इमर्जेंट लिटरेसी स्किल्स कहते हैं, आ, उसके अंदर आपकी रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग, लिसनिंग चारों स्किल्स आती हैं, वो फैसिलिटेट होना शुरू हो जाती हैं। आ, जैसे ही बच्चे डेमोन्स्ट्रेट करते हैं अपनी स्क्रिबलिंग के थ्रू राइटिंग को, आपसे बातचीत करके अपनी स्पोकन स्किल्स को, या किताबों को पकड़ के खुद से फेक रीडिंग बेशक कर रहे हों या वर्ड्स को रिकग्नाइज़ कर लें, ये तमाम की तमाम चीज़ें इस चीज़ का नतीजा है कि आप उन्हें क्लास में किताब पढ़ के सुना रहे हो, बिठा रहे हो और प्रॉपर तरीके से उनको रीडिंग करके बता रहे हो। रिसर्च स्ट्रेटजीज़ के थ्रू अगर हम Reading Aloud करते हैं, जो भी हमें स्ट्रेटजीज रिसर्च बताती हैं कि टीचर को ऐसे किताब पढ़नी चाहिए, तो उसका इफ़ेक्ट बेहतर है, ना कि हम रैंडमली खुद जब चाहें किताब उठा लें, अनप्लान्ड अनपर्पसफुली उठा लें और वो हमारी आ, अपनी इस किस्म की आ, कोई आइडियाज़ हों जो कि रिसर्च सपोर्ट ना करती हो, तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट कम ही होगा। सो टीचर्स को क्या चाहिए, पेरेंट्स को क्या चाहिए कि वो जो टेक्निक्स हैं जो आपको रिसर्च बता रही है, आप उसको सीखें, आप उसे पढ़ें और उन टेक्निक्स को प्रॉपरली प्लान करके क्लास में इम्प्लीमेंट करें, लेकर आएँ, किताबें चूज़ करें, वोकैबुलरी ऑलरेडी अपनी डिज़ाइन करें, कॉन्सेप्ट ऑलरेडी अपने बना के लाएँ जो आप बच्चों से डिस्कस करना चाहते हैं। डेफिनेटली उस Reading Aloud में ना सिर्फ बच्चे इंडिपेंडेंट लर्नर भी बहुत जल्दी बनेंगे, आपसे उनका डिस्कशन का टाइम भी ज़्यादा हो जाएगा।